हेलो फ्रेंड, आप सबका राय कोचिंग सेंटर में हार्दिक हार्दिक अभिनंदन है। अगर आप हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो कृपया कर इस चैनल को सब्सक्राइब करें तथा इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अंत में बेल का आइकन को अवश्य दबा दें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आप तक शीघ्र ही पहुंच सके। आप सबसे अनुरोध है कृपया इस वीडियो के अंत तक अवश्य बना रहें। आज हम MODEL ACTIVITY TASK के अंतर्गत षष्ठम श्रेणी के परिवेश और विज्ञान के प्रश्नों को हल आपके समक्ष प्रस्तुत करने वाले हैं। चलिए देखते हैं। नीचे के दिए प्रश्नों के उत्तर लिखें। पहला है, भौतिक और रासायनिक परिवर्तन के तीन अंतर लिखना है। ठीक, देखिए एक साइड में भौतिक परिवर्तन है, दूसरा साइड में है रासायनिक परिवर्तन। एक नंबर, इसमें कोई नई चीज़ उत्पन्न नहीं होता है, तो रासायनिक में इसमें नई चीज़ उत्पन्न होता है। यह अस्थाई अस्थायी परिवर्तन है, यह स्थानीय परिवर्तन है। इसके वजन में कोई परिवर्तन नहीं होता, तो इसमें वजन कम या अधिक होता है रासायनिक परिवर्तन में। दूसरा क्वेश्चन है, रासायनिक परिवर्तन घटने पर क्या-क्या देखा या महसूस किया जाता है, यह कैसे समझेंगे? रासायनिक परिवर्तन घटने पर मैंने यह महसूस किया है कि कोई भी चीज़ जब किसी नई चीज़ में बदल जाता है तो वह नई चीज़ फिर पहले वाली चीज़ में वापस नहीं बदलता। जैसे दूध से दही बनाना, कटे आलू का रंग बदलना, मोमबत्ती का जलना, भोजन का हजम करना इत्यादि। तीसरा क्वेश्चन, मोटूसी पक्षी किस तरह पराग मिल, मिलन में सहयोग करती है? मोटूसी पक्षी जब एक फूल से मधु पीती है तब चोंच में फूल का पराग लग जाता है। फिर जब वह दूसरे फूल पर मधु पीने जाती है तो उसके वही पराग रेणु उस फूल के गर्भकेसर में गिर जाता है। इस तरह मोटूसी पक्षी पराग मिलन में सहायक करती है। अगला क्वेश्चन है, घर पर दही बनाने के लिए क्या-क्या किया जाता है, इसे एक रेखा चित्र की सहायता से प्रस्तुत करें। तो घर पर दही बनाने के लिए निम्नलिखित कार्य किया जाता है, जैसे कि सबसे पहले दूध को उबालना, दूसरा नंबर हल्का ठंडा करना, उसमें एक चम्मच दही ठीक से मिलाना और पाँच छः घंटे तक ढक कर रख दें। और पांचवा नंबर, घर पर खट्टा दही बनकर तैयार होना। ये सभी क्रियाएं संपन्न होती हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।